Hi hello everyone, welcome to all of you. This is Pooja. Dear aspirants, आज हम सभी लोग प्रैक्टिस फोर करने वाले हैं ना, प्रैक्टिस सेट फोर करने वाले हैं, जिसमें हम लोग मेनली बायोलॉजी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये वीडियो उन सभी एस्पायरेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है जो एस्पायरेंट्स Group E यानी कि डी फार्मेसी के लिए POLYTECHNIC ENTRANCE EXAM देने जा रहे हैं। ठीक है, जिन लोगों ने Group E से फॉर्म को फिल किया है उनके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। आज हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी इंक्लूड किया है। इसके साथ साथ आज हमने अपनी स्लाइड में जो है डिटेल में उस हर एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्क्रिप्शन भी ऐड किया है। तो सभी लोग नोटबुक ले लेंगे और पेन, कोई भी क्वेश्चंस या कोई भी टॉपिक पॉइंट आपको न्यू लगता है तो उसे आप राइट कर लेंगे, है ना, आप उसे राइट डाउन कर लेंगे जिससे आपको लर्न करने में आसानी रहे। ठीक है, तो चलिए हम आज का अपना प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करते हैं। आज के प्रैक्टिस सेट में हम लोग 29 से क्वेश्चन स्टार्ट करने वाले हैं। इससे कि पहले के क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ये हमने यहाँ से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में यहाँ से आपका जो डिस्क्रिप्शन है अलग से ऐड किया है, जिससे आपको हम अच्छे से समझा सकें। ठीक है, यहाँ पर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में हमने पेपर को रखा है ताकि हमारे बच्चों को, हमारे स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, हिंदी मीडियम वाले भी अच्छे से पढ़ सकें और इंग्लिश मीडियम वाले भी। आपको यह सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाती हैं। आप Teligram channel से जुड़ सकते हैं, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। Active Exam91 आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पर, वहाँ से आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। ठीक है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो ऐसे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। आज का हमारा क्वेश्चन है, अपने संपूर्ण जीवन काल में, अपने संपूर्ण जीवन काल में जो हमारी क्वीन हनी बी है, रानी मधुमक्खी, ये कितनी बार इंटरकोर्स में इन्वॉल्व होती है? During its entire life the queen bee copulates. जो क्वीन बी है वो अपनी होल लाइफ में, इंटायर लाइफ में कितनी बार इंटरकोर्स में इन्वॉल्व होती है? आपके पास ऑप्शन है केवल एक बार, केवल दो बार, केवल तीन बार या फिर कॉन्टीन्यूअस, है ना, या फिर ये कॉन्टीन्यूसली कपुलेट करती है। सभी लोग आंसर करने की कोशिश करेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number D. Option number D क्यों ऑप्शन नंबर डी? क्योंकि जो हनी बी है इसे क्या करना होता है, सिर्फ और सिर्फ एग प्रोड्यूस करना होता है, है ना। इसे सिर्फ अंडे देने होते हैं और ये पर डे, ये पर डे लगभग 2000 एग प्रोड्यूस करती है। क्वीन हनी बी जो है, क्वीन बी है, इसका कोई दूसरा काम नहीं होता है, इसे सिर्फ एग प्रोड्यूस करना होता है और अपने हाइव में आराम से जेली को खाना होता है। तो ये डेली कॉन्टिन्यूस जो है इंटरकोर्स में इन्वॉल्व होती है। जो हमारी ह-, रानी मधुमक्खी है, है ना, ये फर्टिलाइज्ड एग से डेवलप होती है, जबकि जो ड्रोन हनी बी होती है, जो मेल हनी बी होती है, वो अनफर्टिलाइज्ड एग से विकसित होती है, डेवलप होती है। तो अगर मेल हनी बी में बात करें तो वो कैसा होता है, हैप्लॉइड, यानी कि यहाँ पर गुणसूत्रों की संख्या, क्रोमोसोम का नंबर कितना होता है, 16। जबकि जो हमारी क्वीन हनी बी है ये कैसी होती है, डिप्लॉयड, तो यहाँ पर गुणसूत्रों की संख्या 32 होती है। ठीक है, तो यहाँ पर गुणसूत्रों की संख्या यानी कि क्रोमोसोम का नंबर 32 होता है। क्लियर, I hope अच्छे से आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, है ना। तो यहाँ हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। जो रानी मधुमक्खी है, जो क्वीन बी है, ये कंटिन्यूसली कॉपुलेशन करती है और डेली जो है प्रतिदिन अप्रॉक्सीमेटली 2000 एग प्रोड्यूस करती है। क्लियर एवरीवन? चलिए next question, next question, star fish में पेडिसेलरी, ठीक है, स्टार फिश में पेडिसेलरी का मुख्य कार्य है, chief function of pedicellariae in star fish is. जो स्टार फिश है इसमें पेडिसेलरी नाम की स्ट्रक्चर्स पाई जाती है, इसका फंक्शन क्या है? जो स्टार फिश है, ठीक है, जो स्टार फिश है, तारा मछली जिसे कहते हैं, ये फाइलम इकाइनोडर्मेटा से बिलोंग करती है। ठीक है, ये फाइलम इकाइनोडर्मेटा से बिलोंग करती है, इकाइनो, इकाइनोडर्मेटा से बिलोंग करती है। ठीक है, ये क्या है, इनवर्टिब्रेट्स है, ये ट्रू फिश नहीं है। ठीक है, ये बात भी आप याद रखेंगे, star fish is not true fish, ये ट्रू फिश नहीं है। तो इसमें जो पेडिसेलरी नाम की स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं, स्टार फिश का कुछ इस तरीके से आप शेप देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ जो आर्म्स हैं इनमें पेडिसेलरी नाम की स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती हैं। तो इस पेडिसेलरी स्ट्रक्चर्स का मेन फंक्शन है रिस्पायरेशन, कैप्चरिंग, क्लीनिंग या फिर फीडिंग। तो सभी लोग आंसर करेंगे। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, that is ऑप्शन नंबर सी, जो पेडिसेलरी हैं ये अपनी आर्म्स को क्लीन करने में हेल्प करती हैं, है ना। जो स्टार फिश के पास फाइव आर्म्स हैं उन्हें क्लीन रखने में हेल्प करती है। तो मेन फंक्शन पेडिसेलरी का जो है वो जो है क्लीनिंग में है। स्टार फिश में पेडिसेलरी का मुख्य कार्य स्वच्छ रखना है। स्टार फिश में श्वसन गिल्स द्वारा होता है जिसे हम पेपुली कहते हैं, ठीक है, गिल्स के द्वारा होता है जिसे हम पेपुली कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे क्योंकि जो स्टार फिश है this is not true fish, इसलिए यहाँ पर ट्रू गिल्स नहीं देखने को मिलेंगे। जो गिल्स है उन्हें हम क्या कहते हैं, पेपुली। एम्बुलैक्रल या जल संवहन तंत्र, ठीक है, water vascular system is unique characteristic feature of Echinodermata. Phylum Echinodermata का विशिष्ट करेक्टर है एम्बुलैक्रल सिस्टम, जल संवहन तंत्र। जो जल संवहन तंत्र है, एम्बुलैक्रल सिस्टम है, ये हेल्प करता है प्रचलन में, भोजन को पकड़ने में, उत्सर्जन तथा श्वसन में सहायक होता है। क्योंकि जब वाटर करंट के साथ इसकी बॉडी में वाटर जाएगा, उसी के साथ जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाएंगे, छोटे-छोटे जीव जाएंगे, उसे ये इंगल्फ कर लेगा। क्लियर? I hope बहुत अच्छे से आप स्टारफिश के बारे में समझ पाए होंगे। यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो I hope आप गलत नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विसंकर test cross, di hybrid test cross में प्राप्त प्रोजेनी में यदि पैतृक टाइप्स की संख्या पुनर्गठित टाइप से अधिक है तो इसका कारण है। क्वेश्चन को पहले आप ध्यान से पढ़ेंगे, फिर आप ऑप्शन को अच्छे से पढ़ेंगे और एलिमिनेटिंग मेथड्स को यूज़ करते हुए आप आंसर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। In a hybrid test cross if parental types exceed the recombination type among the resultant progeny it is due to, ये किसके कारण होता है? लिंकेज के कारण या फिर कंप्लीट लिंकेज के कारण या फिर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के कारण या फिर क्रॉसिंग ओवर। चलिए आंसर करने की कोशिश करिए। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? डाई हाइब्रिड क्रॉस में क्या होता है, जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, जो पेरेंट्स हैं, जो पेरेंट्स हैं इनमें जो जीन का कॉम्बिनेशन है, जो इनके ट्रेड्स हैं, वही सिमिलर ट्रेड्स हमें प्रोजेनी में देखने को मिलते हैं, ठीक है, प्रोजेनी में देखने को मिलते हैं। तो इस, यह किसके कारण हो सकता है? तो ये होता है आपके कंप्लीट लिंकेज के कारण। किसके? कंप्लीट लिंकेज के कारण, यानी कि जो भी एक गुणसूत्र पे, क्रोमोसोम पर जो जीन्स प्रेजेंट हैं वो काफ़ी क्लोज कंप्लीट हैं, जिससे कि क्रॉसिंग ओवर के दौरान ये जीन एक्सचेंज नहीं हो पाए, क्रॉसिंग ओवर के दौरान जीन एक्सचेंज नहीं हो पाए, ठीक है। और ये जैसे कि जैसे लिंक्ड थे वैसे ही ये प्रोजेनी में आ गए, ठीक है, वैसे के वैसे ही ये प्रोजेनी में आ गए, जिससे जो हमें पेरेंट में करेक्टर्स जो ट्रेड देखने को मिल रहा था सिमिलर हमें प्रोजेनी में भी देखने को मिलता है। ये किसके कारण होता है? कंप्लीट लिंकेज के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number B, complete linkage, ठीक है, कंप्लीट लिंकेज। चलिए next question, question number thirty two, Carolus Linnaeus की द्विनाम प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन श्रेणी नहीं थी? ठीक है, कैरोलस लीनियस में जो कैरोलस लीनियस ने बाइनोमियल, ठीक है, बाइनोमियल सिस्टम प्रपोज किया था, उसमें इनमें से क्या नहीं था? आपके पास ऑप्शन है वंश तथा जाति, वर्ग तथा गण, संघ तथा कुल, जगत तथा वर्ग। बताइए उन्होंने अपने बाइनोमियल सिस्टम में किसको इंक्लूड नहीं किया था? ठीक है, आपसे नॉट पूछा गया है। The binomial system of Carolus Linnaeus was devoid of which of the following categories? Genus and species, class and order, phylum and family, kingdom and class. तो जो उन्होंने अपने में नहीं इंक्लूड किया था वो क्या था? Phylum and family. Carolus Linnaeus ने बाइनोमियल सिस्टम में फाइलम एंड फैमिली कैटेगरीज को यूज नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके पास हमने हिंदी में डिस्क्रिप्शन दे रखा है, आप उसे अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। Next question, question number thirty three, यहाँ पर आपको मैच करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको करेक्ट मैच करना है। निम्न में से कौन सा शैवाल समूह एवं उसके खाद्य भंडार का सही मिलान है, है ना। जो एल्गी हैं वो क्या करती हैं, फूड को स्टोर कर लेती हैं, है ना। Which of the following algal group is correctly matched with its food reserve. जो एल्गी हैं वो क्या करती हैं, फूड को रिजर्व कर लेती हैं, फूड को स्टोर कर लेती हैं। तो यहाँ पर हमारी एल्गी की अलग-अलग ग्रुप दिए गए हैं, है ना, एल्गल ग्रुप दिए गए हैं और उनके जो है फूड रिजर्व दिए गए हैं कि कौन से फूड को वो स्टोर करती हैं। तो चलिए इसे मैच कर लेते हैं।
Basidiophyceae, Xanthophyceae, Phaeophyceae and Chlorophyceae. जो वेसिलिडोफाइसी है उसमें क्या है आपका? ऑयल है, ल्यूकोसिन है, या फिर मैनिटॉल है, या फिर वेलुटीन है, बताएंगे आप। जो वेसिलियोफाइसी है इसके पास जो स्टोरेज फूड है वो क्या है? वेलुटीन, ठीक है, वो क्या है? वेलुटीन। तो ए आपका फोर्थ है ना, ए क्या हो गया आपका फोर्थ के साथ। अगर जेंथोफाइसी की बात करें तो इसमें आपको ऑयल के फॉर्म में फोर स्टोर मिलेगा, तो आपका बी हो गया वन के साथ, ठीक है। एंड अगर फ्यूफाइसी की बात करें तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा क्या? मैनिटॉल। तो हमारा सी के साथ क्या हो गया? थर्ड, ठीक है, सी के साथ हमारा क्या हो गया? थर्ड। एंड अगर क्लोरोफाइसी की बात करें ग्रीन एल्गा की, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका स्टार्च। तो स्टार्च है ये इसका स्टोरेज फूड है, तो डी के साथ हमारा फिफ्थ हो गया, ठीक है। A fourth, B one, C third and D fifth. तो यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, आप यहाँ से करेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या करेक्ट हो जाएगा? A fourth, B one, C third and D four, D fifth. ये ए, ए ऑप्शन आपका करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हेयर you can say, यहाँ पर आपको मैच करके दिया गया वेसिलोफाइसी, वोल्यूटिन, जेंथोफाइसी ऑयल के साथ, फियोफाइसी, मैनिटॉल एंड क्लोरोफाइसी में स्टार्च। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपसे वन बाई वन करके भी पूछा जा सकता है और मैच फॉर्म में भी पूछा जा सकता है, तो इसे आप अच्छे से याद रखेंगे। इसे आप एक अच्छे से नोट बनाते चलिए, वहाँ राइट डाउन कर लीजिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्किड जड़ के बिलो वेलामेन व्युत्पन्न होते हैं। The velamen of orchid root is derived from. Velamen की जो रूट है, है ना, वेलामेन ऑफ ऑर्किड रूट, ये किससे डिराइव्ड होते हैं? जड़ के फेलोजन से, जड़ के प्लीरोम से, या फिर जड़ के डर्मेटोजन से, या फिर जड़ के पेरीब्लेम से। आपको वेलामेन टिश्यू को बताना है कि जो ऑर्किड में वेलामेन टिश्यू होते हैं, जो वेलामेन है वो किससे डिराइव्ड है? Phellogen of root, plerome of root, dermatogen of root या फिर पेरीब्लेम ऑफ रूट। बताइए, सभी लोग आंसर करेंगे। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, है ना। जो वेलामेन है आर्किड रूट के जो वेलामेन टिश्यू हैं, जो वेलामेन है, ये ड्राइव्ड होता है रूट के डर्मेटोजन लेयर से, रूट के डर्मेटोजन लेयर से।
आप इसको एक बार बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेलामेन से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये पहली बात तो ये आपका मोनोकॉट है और फ्लावरिंग प्लांट है, है ना, क्रिप्टोगेमस है और ये एपीफाइट्स है, है ना। ये जो अदर प्लांट्स होते हैं उन पर ये जो है और रहने के लिए सिर्फ और सिर्फ you can say shelter के लिए उगते हैं। तो ये कैसे हैं, ये एपीफाइट्स हैं, ठीक है। जो वेलामेन है आर्किड्स के, जो आर्किड हैं ये कैसा है, एपीफाइट्स प्लांट है। आर्किड जड़ के वेलामेन जड़ के डर्मेटोजन से व्युत्पन्न होते हैं। जड़ के फेलोजन इनिशियल्स एपिडर्मिस के नीचे चार या पांच सेल परतों के पेरिसाइकिल कोशिकाओं से ये बने होते हैं, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से पढ़ लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज, ठीक है, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सत्य नहीं है? आपसे नॉट पूछा गया है। साइटोक्रोम ऑक्सीडेज के बारे में इनमें से क्या सही नहीं है? Which of the following statement is not true regarding cytochrome oxidase? It is found in mitochondria. It transfer electrons to oxygen. It contains only copper. It contains both copper and iron. तो बताएंगे यहाँ पर इनकरेक्ट क्या है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, है ना, क्योंकि अगर एक बार पूछा है कि केवल कॉपर होता है और अगली बार पूछा है आपसे कॉपर के साथ साथ आयरन है, है ना, तो हमारा स्टेटमेंट तो यहीं से बनने वाला है कि या तो फिर हमारा ये गलत होगा, ठीक है, या तो फिर ये गलत होगा या फिर ये गलत होगा, लेकिन दो तो हमारे पास ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। जो साइटोक्रोम ऑक्सीडेज है ये कहाँ पर प्रेजेंट है, माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है, और ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में अपना रोल प्ले करता है, ठीक है। क्या करता है ये, इट ट्रांसफर और टू ऑक्सीजन, है ना, ऑक्सीजन को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। तो जो साइटोक्रोम ऑक्सीडेज है इसके पास कॉपर के साथ साथ आयरन भी होता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिल्कुल आप याद रखेंगे, इसके पास कॉपर के साथ आयरन भी होता है। तो यहाँ पर हमारा जो इनकरेक्ट आंसर हो गया, incorrect option that is option number C, इसमें से केवल तांबा होता, ये बात गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट स्टेटमेंट क्या हो गया, that is option number C, option number C, ठीक है। चलिए एक बार अब इसे डिटेल में पढ़ लेंगे अच्छे से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नियमित व्यायाम पेशी का आकार 60% तक बढ़ सकता है, यह मुख्यतः फल है निम्नलिखित में से किसमें वृद्धि का। ठीक है, आपके पास ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, तो चलिए, किस लिए जो है अगर हम डेली एक्सरसाइज करें, है ना, रेगुलर अगर एक्सरसाइज करें तो हमारे जो मसल्स का जो साइज़ है वो कितना इंक्रीज हो सकता है, 60% तक उनका जो शेप है, साइज़ है वो इंक्रीज हो सकता है, है ना, मसल्स का जो साइज़ है। तो ये किसके कारण होता है, है ना, किसके कारण होता है? केवल पेशी कोशिकाओं के व्यायाम में, diameter of muscles cells only, क्या मसल सेल्स ओनली ग्रोथ कर जाती हैं, या फिर केवल पेशी कोशिकाओं की संख्या में या number of muscle cells only increase होती हैं। समझना, मसल का डायामीटर इंक्रीज होता है, यानी कि एक मसल इतनी बड़ी थी, आपने एक्सरसाइज किया तो मसल इतनी बड़ी हो गई, या फिर आपके पास दो मसल्स, आपकी एक मसल जो है वो सपोज करिए टू सेल से बनी हुई है, है ना, तो क्या किया, मसल के जो नंबर थे, है ना, वो जो मसल्स बनी हुई थी ग्रुप ऑफ सेल से, उनका जो नंबर था वो इंक्रीज होगा, वो मल्टीप्लाई कर जाएंगी, या फिर उपर्युक्त सभी। एंड ऑप्शन नंबर सी है केवल पेशी कोशिकाओं के अंदर पेशी रेशकों की संख्या बढ़ेगी, यानी कि मायोफाइब्रिल्स की बात हो रही है, या फिर जो हमारी मसल्स के अंदर है ना, मसल के अंदर बहुत सारे जो हमारे मायोफाइब्रिल्स प्रेजेंट हैं, ये फिलामेंट्स होते हैं, ये इंक्रीज हो जाएंगे, या फिर ये तीनों ही इंक्रीज होंगे, तब जाके कहीं हमारी मसल्स का आकार जो है, मसल्स का साइज है वो 60% तक इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that is option number D, all of the above, है ना, तीनों चीज़ें होंगी। क्या होगा, पहले तो जो हमारी मसल्स थी उसका डायमीटर बढ़ेगा, ठीक है, जो नंबर ऑफ मसल सेल्स था, ठीक है, वो भी क्या होगा, मल्टीप्लाई कर जाएंगे, इंक्रीज होगा। इसके साथ साथ जो मसल्स के अंदर, जो मसल्स के अंदर बहुत सारे मायोफाइब्रिल्स थे उनका भी नंबर इंक्रीज होगा, ठीक है, उनका भी क्या होगा, नंबर इंक्रीज होगा। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, वो क्या है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो वही यहाँ पर चीज़ एक्सप्लेन की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म जीवों एवं कीटों के आक्रमण से पाइनस किसके द्वारा अपने को, अपने आप को बचाता है? Pinus protects itself microbial and insect attack through. अगर पाइनस पर कोई माइक्रोबियल या फिर कोई इंसेक्ट अटैक कर रहा है तो पाइनस अपनी सुरक्षा, अपना प्रोटेक्शन कैसे करेगा? अपनी जो स्टेम की जो उसकी बार्क है उसको थिक कर लेगा, या फिर केवल पेशी कोशिकाओं की संख्या को, है ना, नंबर ऑफ मसल सेल्स को इंक्रीज कर लेगा, या फिर केवल पेशी कोशिकाओं के अंदर पेशी कोशिकाओं की number of myofibrils within muscle cells, या फिर ऑल the above. क्या करेगा? या फिर ऑल the above. तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा that is option number D, है ना। यहाँ भी क्या होगा, ये तीनों ही प्रोसेस को वो फॉलो करेगा। जो उसकी बार्क है, है ना, उसको क्या कर लेगा, थिक, जिससे कि माइक्रोबियल जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर इंजेक्ट ना हो पाए। इसके बाद क्या करेगा, नंबर ऑफ मसल सेल्स है ना, उनको भी क्या करेगा, इंक्रीज कर लेगा। और जो उसके अंदर मायोफाइब्रिल्स हैं मसल्स के अंदर, उनके भी नंबर्स को बढ़ा लेगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो पाइनस है वो अपना प्रोटेक्शन करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, option number D. अच्छा, जो पाइनस है ये क्या है, ये एक जिम्नोस्पर्म है। ठीक है, पाइनस किसके अंदर आता है आपका, जिम्नोस्पर्म के अंदर आता है, जिम्नोस्पर्म है। ठीक है, और यहाँ पर क्या है, आर्चीगोनिया एब्सेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या है यहाँ पर, आर्चीगोनिया एब्सेंट है। ठीक है, आर्चीगोनियम स्ट्रक्चर्स यहाँ एब्सेंट होती है। यहाँ पर आपको मेल और फीमेल कोन देखने को मिलेगी, इसलिए, इसलिए हम इन्हें कोनीफर्स भी कहते हैं। ठीक है, और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाइनस से जो कि बहुत ही पूछा जाता है, जो पाइनस के सीड्स होते हैं, जो पाइनस के सीड्स होते हैं, ठीक है, ये होते हैं फ्लेजिलेटेड। ठीक है, सॉरी कैसे होते हैं, विंग्ड, विंग्ड होते हैं। ये इसका सीड है, तो इसके सीड में, इसके सीड में इस तरीके से विंग्ड जैसी स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती है, जिससे ये क्या कर पाते हैं, इनका डिस्पोजल में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ठीक है, ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से मूव कर पाते हैं। क्लियर? तो ये कुछ बातें थी पाइनस से जिन्हें आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एलुवियल मिट्टी है ना, सॉइल की बात हो रही है। एलुवियल मिट्टी मुख्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? Alluvial soil are mostly found in which region? North Indian में, ठीक है, नॉर्थ इंडिया में, या ईस्टर्न इंडिया में, या फिर सदर्न इंडिया में, या फिर गैंगेटिक जमुना प्लेन्स में। तो बताएंगे यहाँ आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पर आपका correct answer option number D. ठीक है, जो हमारी एलुवियल सॉइल है इसे हम जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं। जब बारिश होती है उसके साथ, उसके साथ ये मिट्टी लुढ़कते हुए आती है, यानी कि वाटर करंट के साथ ये मिट्टी आती है, फिर एक जगह पर इकट्ठी हो जाती है। तो ऐसी सॉइल को हम एलुवियल सॉइल कहते हैं और ये हमें मोस्टली गैंगेटिक जमुना प्लेन्स पर देखने को मिलती है।
ठीक है, इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है, इसे आप अच्छे से रीड कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वह प्रक्रिया जहाँ बैक्टीरिया के जीन दाता से ग्राही की ओर सेक्स फैक्टर के रूप में स्थानांतरित होते हैं कहलाती है। आपसे क्या पूछा जा रहा है, the process where bacterial gene are transmitted from, transmitted from donor to recipient as a part of the sex factor termed as. जब बैक्टीरियल सेल, ठीक है, आपने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर पढ़ा था कॉन्जुगेशन, है ना, कॉन्जुगेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, ये जो प्रोसेस है कॉन्जुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन, ये प्रोसेस आपकी, आ, जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की है, ठीक है, मोड ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की है। आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आप पढ़ेंगे फिशन, ठीक है, फिशन एंड इसके साथ साथ आप पढ़ेंगे बडिंग, ठीक है। तो पहली बात तो ये प्रोसेस किसकी बात हो रही, आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो आसेक्सुअल में हमारा कंजुगेशन भी है, ट्रांसफॉर्मेशन भी है और ट्रांसडक्शन भी है, ठीक है। अब क्या बात हो रही है कि जो डोनर है वो रेसिपिएंट को एक जीन के फॉर्म में पार्ट को डोनेट करता है, जिसे हम सेक्स फैक्टर कह रहे हैं। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ठीक है, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, दैट इज कंजुगेशन। तो देखिए कंजुगेशन में क्या होता है, वह प्रक्रिया जहां बैक्टीरिया के जीन, ठीक है, डोनर से रेसिपिएंट की ओर सेक्स फैक्टर के रूप में ट्रांसमिट होते हैं, स्थानांतरित होते हैं, कंजुगेशन कहलाती है। जीवाणु ट्रांसफॉर्मेशन एक दाता जीवाणु से मुक्त डीएनए का स्थानांतरण बाह्य वातावरण में होता है, जिसका परिणाम स्वरूप आत्मसात होता है और आमतौर पर ये जो आपकी प्रक्रिया है ये ट्रांसफॉर्मेशन की होती है, ठीक है। इसमें आपका क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन। और ट्रांसडक्शन में क्या होता है, डीएनए एक्सीडेंटली एक जीवाणु से दूसरे जीवाणु में वायरस द्वारा स्थानांतरित होता है। जब बैक्टीरियोफेज बैक्टीरिया पर अटैक होता है, है ना, उस समय क्या होता है, ट्रांसडक्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एंड आज की वीडियो का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, पैलीमोन, है ना, पैलीमोन में जो कार्डियक स्टमक है, पैलीमोन में कार्डियक आमाशय के भाग में हिस्टेट प्लेट पाई जाती है। जो कार्डियक स्टमक है उसके किस पार्ट में पाई जाती है, डोर्सल में, लेटरल में, वेंट्रल में या फिर रेडियल में, ठीक है, या फिर रेडियल में। जो पैलीमोन है ये आपके फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, ठीक है, सॉरी हाँ ये आपके फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, इसमें क्रिस्टेसियस से, है ना, क्रिस्टेसियस से, ये एक क्रिस्टेशियंस है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है that is option number C. Ventral side में स्टमक, जो कार्डियक स्टमक है, ठीक है, कार्डियक स्टमक के वेंट्रल साइड में हिस्टेट प्लेट प्रेजेंट होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन को आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। हिस्टेट प्लेट कहाँ प्रेजेंट होती है? तो ये जो है फेलिमोन के कार्डियक स्टमक के वेंट्रल साइड प्रेजेंट होती है, ठीक है। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, देखेंगे पॉलीमेन में जो आपका कार्डियक, ठीक है, स्टमक के वेंट्रल पार्ट में हिस्टेट प्लेट पाई जाती है। पेलीमोन को प्रॉन भी कहते हैं, ठीक है, ये क्या है, इसे प्रॉन भी कहते हैं, है ना, और ये फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है। पैलीमोन में एंटीना की कॉक्सी में एंटीनरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है जो कि एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए पैलीमोन में, ठीक है, या प्रॉन में एक्सक्रीटरी मटेरियल कहाँ से एक्सक्रीट किया जाता है या एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है, दैट इज़ ग्रीन ग्लैंड, ठीक है, ग्रीन ग्लैंड या फिर इसी को हम इंटेनरी ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपके बहुत इंपॉर्टेंट थ्री क्वेश्चंस बने, है ना, एक आपका हिस्टेट प्लेट, दूसरा इसका प्रॉन नेम है, ये फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, और एक्सक्रीटरी ऑर्गन इसमें इंटेनरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है, इसी को हम ग्रीन ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक के क्वेश्चन आप बहुत अच्छे से सारे के सारे क्वेश्चंस और आंसर अच्छे से आप समझ पाए होंगे, है ना। कोई डाउट है अगर तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। और ऐसे ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को बोथ लैंग्वेज में सॉल्व करने के लिए, एक बेहतर तरीके से समझने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इसके नेक्स्ट क्वेश्चंस हम लोग करेंगे।